सब्जियाँ ऐसी होती हैं जो हमें पसंद तो बहुत होती हैं, लेकिन मार्केट में मिलना मुश्किल होता है। तो आज हम एक ऐसी ही Recipe बना रहे हैं, बहुत ही इजी और टेस्टी। सबसे पहले मैंने ऑयल गरम करके उसमें जीरा डाला है, दो टमाटर बारीक लंबे कटे हुए डाले हैं और साथ में दो हरी मिर्च को बीच में से चीरा लगाकर चार पीस करके डाल दिया है। इनको हम अच्छे से भूनेंगे। उसके बाद मैं इसमें हल्दी पाउडर डाल रही हूँ। हल्दी पाउडर डालने के बाद मैं इनको थोड़ा सा सौटे करूँगी। उसके बाद इसको कवर कर 30 सेकंड के लिए मैं इनको पकाऊँगी, जिससे टमाटर हमारे थोड़े से गल जाएं। टमाटर गल चुके हैं और अब मैं इसमें बाकी मसाले डालूंगी। बाकी मसालों में मैं सबसे पहले लाल मिर्च पाउडर डालूंगी, नमक डालूंगी, स्वाद अनुसार नमक डालें, धनिया पाउडर डाल रही हूँ यहाँ पर, और थोड़ा सा अमचूर पाउडर, आधा चम्मच अमचूर पाउडर, साथ में एक चम्मच सौंफ का पाउडर ज़रूर डालें, इससे टेस्ट अच्छा आता है। इनको डाल के मसालों को अच्छे से मिक्स कर लें। इनको तब तक सौटे करें जब तक ये ऑयल सेपरेट ना कर दें। चाहे तो इनको आप ढक्कन लगाकर बिल्कुल स्लो गैस पे भी पका सकते हैं, लेकिन इन्होंने देखिए ऑयल सेपरेट कर दिया है। अब मैं यहाँ पे कटे हुए आलू और बैंगन, जिनको मैंने लंबा लंबा काटा है, बहुत बारीक और बहुत ज़्यादा छोटा नहीं काटना है, लंबा लंबा काटना है। इनको डाल दें, अच्छे से धो के डाल दें और इनको डालने के बाद इस मसाले में अच्छे से मिक्स कर दें। ये आलू बैंगन इतने टेस्टी और इतने डिलीशियस बनते हैं कि आप इसके लिए साथ एक की जगह दो दो चपाती खा जाएंगे और इतने टेस्टी होते हैं कि जिनको बैंगन पसंद नहीं है उन्हें भी बहुत पसंद आएंगे। इनको अच्छे से मिक्स कर दें और मिक्स करके सबसे बड़ी ध्यान रखना है आपको कि इसमें पानी नहीं डालना है हमें, हम इसको बिना पानी के बनाएंगे तभी इसका स्वाद असली आता है। तो ये देखिए मैं इनको यहाँ पे बहुत अच्छे से मसाले और आलू बैंगन को अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। मिक्स करने के बाद इनको कवर करके बिल्कुल ही स्लो गैस फ्लेम को करके हम रख देंगे। दस से पंद्रह मिनट में आलू और बैंगन बहुत अच्छे से बन जाएंगे, गल जाएंगे दोनों अच्छे से और बिना पानी के ही बहुत अच्छे से पक जाएंगे। तो 10 मिनट हो चुके हैं, चलिए इनको हम चेक करते हैं। ये हमने इसका कवर हटाया, ये देखिए ये अच्छे से गल चुके हैं और देखिए इसमें खुद से ही आलू बैंगन ने पानी छोड़ दिया है, तो हमें पानी की वैसे भी ज़रूरत नहीं ही होती है। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और मैं इसको खुला ही थोड़ा सा सौटे करूंगी। चाहे तो अगर आपके आलू कच्चे हैं तो आप एक बार फिर से कवर करके दो मिनट के लिए पका दीजिए। ये देखिए अच्छे से गल गए हैं आलू भी बैंगन भी, और अब इनमें जो पानी है इसको हम खुला ही गैस फ्लेम को अब हम हाई पे कर देंगे और इनको सौटे करते हुए पकाएंगे। का पानी सूखने तक हम इसको अच्छे से सौटे करेंगे और उसके बाद इसको टेस्ट करेंगे और सर्व करेंगे। बैंगन का भरता तो आपने बहुत बार खाया होगा, इस एक बार मेरे स्टाइल से ये पंजाबी स्टाइल के आलू बैंगन बनाइए बिना प्याज और लहसुन के, ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। इसके साथ पराठा खाइए, रोज चपाती खाइए, चाहे पूरी खाइए, ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं। ऐसी ही बहुत सारी रेसिपीज़ के साथ जल्दी मिलेंगे eating Sheeting by Meenakshi में।
अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए।